सो हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं उन सभी स्टूडेंट के लिए जो कि CUET PG का एग्ज़ाम देने वाले हैं 2023 में। तो आप लोग इस वीडियो को पूरा वॉच करिए और अगर आप लोग हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो, फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हो हमारे चैनल पे, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे काफ़ी सारी डिटेल होने वाली है जो कि आपको हमारे वीडियोज़ के माध्यम से पता चलने वाली है। जैसे कि फॉर्म को कैसे फिल करना है, फॉर्म में काफ़ी सारी मिस्टेक जो कि स्टूडेंट कर देता है वो आपको नहीं करनी है। हम लोग हमारे वीडियोज़ के माध्यम से आपको प्रॉपर तरीके से गाइड करने वाले हैं। यूनिवर्सिटी का क्या क्राइटेरिया रहता है, किस तरीके से एडमिशन होता है, किस तरीके से काउंसलिंग होती है, क्योंकि केवल फॉर्म भरने से आपका एडमिशन नहीं होगा, काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन आपको हमारे चैनल के माध्यम से देखने को मिलेगी। तो आप लोग चैनल पे बने रहना गाइस। ओके, अभी हम लोग स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो, जिसके अंदर मैं आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन यहाँ पर देने वाला हूँ। देखिए, आपका एग्ज़ाम जो होगा उससे पहले तीन चीज़ें जो कि आपके माइंड में अक्सर यहाँ पे रहती है कि फॉर्म कब आएगा, तो फॉर्म कब आएगा इट्स क्लियर नाउ, ये क्लियर हो चुका है। दूसरा ये है कि एग्ज़ाम कब होगा, तो एग्ज़ाम जो आपका कब होने वाला है ये भी क्लियर हो चुका है। तीसरा पॉइंट ये आता है कि भाई रिजल्ट कब आएगा, ओके, तो रिजल्ट कब आएगा ये भी क्लियर हो चुका है। और लास्ट पॉइंट आप लोग ऐड कर सकते हो कि क्लासें कब से स्टार्ट होगी, तो क्लासें कब से स्टार्ट होगी ये भी अपने को क्लियर कर दिया गया है। मीन्स सब कुछ क्लियर हो चुका है। तो अब मेरे अकॉर्डिंग आप लोगों को ज़्यादा वेट नहीं करना चाहिए, आपको अपनी जो तैयारी है उसको स्टार्ट यहाँ पर कर देना चाहिए। ओके, जो भी सब्जेक्ट है लाइक आपका, आप अपने हिसाब से तैयारी स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि ज़्यादा टाइम आपके पास नहीं है। जैसे पिछले साल होता था या फिर उससे पहले जैसे कि कोविड का जो दौर दौर यहाँ पर चलता था उस समय थोड़ा डिले होता था, लेकिन अभी आपको कुछ भी डिले देखने को नहीं मिलेगा, सारी चीज़ें प्रॉपर टाइम से होने वाली है, ये आप मान के चलिएगा इस। ओके, अब देखिए यहाँ पे मैं दो नोटिस आपको शो कर रहा हूँ, एक यूजीसी ने जो रिलीज़ किया है वो, एंड सेकंड जो नोटिस है यूजीसी के जो चेयरमैन है एम जगदीश कुमार जी, उन्होंने अपने ट्विटर हैंडल पे अपने को इन्फॉर्म किया था कल। ओके, तो यहाँ पे इनका कहना है कि जो आपका एग्ज़ाम जो है वो फर्स्ट जून से लेकर टेंथ जून तक, यानी कि एक जून से लेकर दस जून के बीच पीजी का जो एग्ज़ाम है, CUET PG का जो एग्ज़ाम है वो आपका हो जाएगा गाइस। ओके, फॉर्म जो है वो मिड मार्च में आ जाएंगे, लगभग पंद्रह मार्च के आसपास आप मान के चलो कि आपके जो फॉर्म है वो यहाँ पे रिलीज़ कर दिए जाएंगे। ओके, और एक महीने का आपको टाइम मिलेगा, मतलब पंद्रह मार्च को रिलीज़ होते हैं तो पंद्रह अप्रैल तक आप उसको फिल कर सकते हो, और उसके बाद ये लोग डेट को एक्सटेंड भी करेंगे, बट अपने को टाइम रहते फॉर्म को फिल कर देना है। कैसे फिल करना है उसके लिए हम लोग बैठे हुए हैं, आपको प्रॉपर तरीके से गाइड कर देंगे, कोई दिक्कत वाली बात यहाँ पर नहीं है। अब देखिए बात करते हैं रिजल्ट के बारे में। अभी देखिए एक नोटिस आएगा, एनटीए एक नोटिस यहाँ पे रिलीज़ करेगा ऑफिशियली। जैसे ये न्यूज़ अपने को नाइट में पता चली है, तो या तो आज या फिर कल इस वीक, मतलब इस वीक कंफर्म आपको एनटीए एक नोटिस देगा, और उस समय भी हम लोग आपको वीडियो बना के इन्फॉर्म करेंगे। तो दो चीज़ें आपको क्लियर हो गई। अब बात करते हैं रिजल्ट के बारे में। तो देखिए यहाँ पे रिजल्ट ये यूजीसी का जो नोटिस है 21 दिसंबर को रिलीज़ हुआ था, हालांकि मैंने बताया था आपको इसके बारे में पहले भी, बट एक बार फिर से रिपीट कर देता हूँ। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो रिजल्ट जो है गाइज वो आपका यहाँ पे डिक्लेयर होने वाला है थर्ड वीक ऑफ जुलाई, यानी कि जुलाई के थर्ड वीक में आपका जो रिजल्ट है वो एनटीए डिक्लेयर कर देगा। और यहाँ पे थर्ड वीक ऑफ जून के अंदर जो है यूजी का आएगा, बट पीजी का जो रिजल्ट है वो आपका जुलाई के फर्स्ट वीक में आएगा, सॉरी फर्स्ट वीक में आएगा आपका, फर्स्ट वीक में, जुलाई के फर्स्ट वीक में आपका जो रिजल्ट है वो डिक्लेयर कर दिया जाएगा। क्लासेज जो है वो आपकी एक अगस्त से यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगी। ओके, एक अगस्त से आपकी यूनिवर्सिटी में आपकी क्लासेस स्टार्ट हो जाएगी। अब बात करें थोड़ा सा पैटर्न के बारे में, तो देखिए पैटर्न में कुछ भी बदलाव नहीं होगा। आपका जो पेपर होगा, पेपर जो है वो आपके दो पार्ट में डिवाइड होंगे, ठीक है, दो पार्ट में डिवाइड होंगे, पार्ट ए और पार्ट बी करके, ठीक है। एंड आपका जो सिलेबस है वही रहने वाला है जो लास्ट ईयर का सिलेबस था। तो एक बार आप पिछले साल के जो पेपर है उसको देख लीजिएगा ज़रूर से। बाकी सिलेबस में कोई चेंजेस नहीं होगा, पेपर हिंदी इंग्लिश दोनों मीडियम में आएगा। ओके, पार्ट ए को आप लोग सिलेक्ट कर सकते हो अपने अनुसार, हिंदी इंग्लिश किस में आपको करना है वो आप लोग कर सकते हो। बाकी जो सब्जेक्ट का पेपर है, पार्ट बी का जो पेपर है वो बाइलिंगुअल होने वाला है, उसमें हिंदी इंग्लिश दोनों ऑप्शन आपको दिखाई देंगे। तो इस तरीके से ये सारा कुछ रहने वाला है। जल्दी ही एक नोटिस रिलीज़ होने वाला है और जैसे ही नोटिस रिलीज़ होता है मैं आपको वीडियो बना के और इन्फॉर्म कर दूंगा। फिलहाल इस वीडियो में गाइज इतना ही। बाकी अगर आप लोग एमए हिंदी के लिए तैयारी कर रहे हो, अगर आप लोग हिंदी के लिए तैयारी कर रहे हो तो मैं बता दूं कि जस्ट दस जनवरी से जो है अपनी यहाँ पे क्लासेस स्टार्ट हो रही है। और अगर आप लोग एमए political science के लिए तैयारी कर रहे हो, पीओलम के लिए अगर आप लोग तैयारी कर रहे हो तो एक फरवरी से जो है अपनी यहाँ पे जो क्लास है वो स्टार्ट होने वाली है। बाकी अगर कोई स्टूडेंट अभी भी एडमिशन लेना चाहता है, एक फरवरी का वेट नहीं करना चाहता है, तो वो एडमिशन ले सकता है, अपने पास ऑलरेडी क्लासेस चल रही है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बाकी दस जनवरी से एमए हिंदी के लिए नया बैच यहाँ पे स्टार्ट हो रहा है, उसको भी आप लोग ज्वाइन कर सकते हो। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे नंबर दिए गए हैं, आप लोग हमें व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हो या नॉर्मली कॉल कर सकते हो। ओके सो गाइस, फिर से आप सभी का शुक्रिया ये वीडियो देखने के लिए।